हेलो, जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख पा रहे होंगे, आज हम करेंगे गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशनल, इसके बारे में जानेंगे। फिजिक्स हमारा class 9th अध्याय जो हमारा है 10 है, ठीक है ना। इसके बारे में आपकी जानकारी देंगे। सबसे पहले परिचय, द्रव्यमान, गुरुत्वाकर्षण, मुक्त पतन, आपेक्षिक घनत्व, प्रणोद तथा दाब, इन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। उसके बाद जो है हम लोग numericals करेंगे, क्योंकि आप जानते हो मैं कोई भी आपका पाठ शुरू करता हूँ, कोई भी अध्याय शुरू करता हूँ तो मैं आपको सारे सूत्र जरूर बताता हूँ, जिससे क्या हो आपको सवाल करने में आसानी हो, कोई किसी भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आप वीडियो पर नए आए हों तो वीडियो आप लोग शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, कम से कम एक लाइक तो बनता ही है, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हो फिर लाइक नहीं करते हो, तो पहले से ही आप लोग लाइक कर दीजिए वीडियो को, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के सवाल जो मैं आपको करवाता करवाता रहूँगा और आपको बताता रहूँगा, क्योंकि आपके लोगों के हाफ ईयरली एग्जाम जल्दी शुरू होने वाले हैं, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं क्या क्या है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में। इसके बारे में बोला सर आपने, बोलोगे सर हमने हमने आपको बोला है गुरुत्वाकर्षण बल, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, आप जानते हो कि गुरुत्वाकर्षण बल होता है आपका दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला बल। क्या बोला सर, गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला बल को ही हम लोग क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। आप लोग भी हमारे साथ नोट्स करते जाइए, जिससे क्या होगा आपके शॉर्ट्स नोट्स बन जाएंगे, जिससे आपको एग्जाम टाइम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप फटाक से निकालोगे कॉपी, अपना रिवीजन करोगे और पेपर देने चले जाओगे। गारंटी मेरी है कि 90% से एबव आपके नंबर आने वाले हैं इस बार, क्योंकि बेहतरीन तैयारी होने वाली है आपकी और लाजवाब तरीके से तैयारी होगी, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, अभी बताया सर आपने कि दो पिंडों के बीच, दो पिंडों के बीच कार्य करने वाले, कार्य करने वाले बल को क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। क्या बल, कौन सा बल कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। हमने आपको बहुत बार बताया है कि आप सूत्र से भी किसी की परिभाषा बना सकते हो आसानी से। तो दो पिंडों के बीच कार्य करने वाले बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो गुरुत्वाकर्षण आपका बल होता क्या है, तो आप जानते हो कि सर हमारा जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है ना, गुरुत्वाकर्षण बल वो होता है एफ, एफ बराबर होता है आपका G M one M two बटे आर स्क्वायर, ये होता है। और इसका मात्रक सर आपने कई बार मुझे बताया है कि क्या होता है, न्यूटन। क्या होता है आपका, न्यूटन। ये फार्मूला आता कैसे, इसकी हम आपको निगमन कराने वाले हैं, ठीक है ना। कैसे आता है, मान लीजिए आपके पास ये दो पिंड है, एक पिंड ये है और एक पिंड ये है, इनके बीच की दूरी क्या है आपने मान लो, इनके बीच की दूरी आपकी क्या है, आर है। और इनका द्रव्यमान मान लो इसका एम वन मान लो और इसका मान लो आप एम टू। दो पिंड है आपके पास, एक एम वन द्रव्यमान का है और एक एम टू द्रव्यमान का। द्रव्यमान जानते हो, वजन, ठीक है ना। तो हम बताते हैं आपको। तो सबसे पहले लिखोगे क्या, दो पिंडों के बीच, ये लिखोगे हेडिंग, दो पिंडों के बीच, जैसा मैं लिख रहा हूँ वैसे लिखोगे आप पेपर में भी, बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल, ये तो लगेगा दो पिंडों के बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है आपका, दोनों द्रव्यमानों, है कि नहीं, दोनों द्रव्यमानों के इसके गुणनफल, दोनों द्रव्यमानों के गुणनफल ये आपका क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है ना। समझ गए ना क्या मतलब सर इसका हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अर्थात जो एफ है वो क्या समानुपाती है, एम वन और एम टू के आपका समानुपाती है। इसे आप समीकरण नंबर एक डाल दीजिएगा। क्लियर हुआ? दो पिंडों के बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल उन दोनों द्रव्यमानों के गुणनफल के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। अब सर दोनों दोनों के बीच की दूरी के क्या होता है, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। समानुपाती ऐसा चल व्युत्क्रमानुपाती मतलब उल्टा, व्युत्क्रमानुपाती का मतलब क्या होता है सर, उल्टा होता है, ठीक है ना। अब आप लिखोगे अगले वाले, अगले वाले में दो पिंडों, क्या लिखोगे सर, दो पिंडों के बीच, दो पिंडों के बीच लगने वाला बल, कौन सा बल, गुरुत्वाकर्षण बल, दोनों पिंडों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कैसा होता है सर, व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्लियर हुआ? दो पिंडों के बीच लगने वाला बल दोनों पिंडों के बीच की दूरी के वर्ग के क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो अर्थात क्या हो जाएगा, एफ व्युत्क्रमानुपाती वन अपान आर स्क्वायर, ये हो जाएगा, ठीक है नहीं बोलोगे जी सर। ये समीकरण नंबर टू हो गई। समीकरण एक और समीकरण दो को मिलाने पर लिखोगे अब नई लाइन से।
समीकरण एक व समीकरण दो को मिलाने पर, तो मिलाइए आप लोग, क्या हो जाएगा यहाँ से हो जाएगा एफ समानुपाती एम वन एम टू बटे आर स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका। बोलोगे सही है, बिल्कुल। आगे जब आप ये समानुपाती का चिन्ह हटाते हो तो आप जानते हो कि ये कोस्टेंट आ जाता है, तो पिंडों का कोस्टेंट यहाँ पे क्या आएगा आपका, बोलोगे सर आ जाएगा हमारा capital G M one M two बटे आर स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका क्या, गुरुत्वाकर्षण बल। इसका मात्रक हमने बता दिया आपको क्या होता है, न्यूटन। ठीक है ना, क्लियर हो गया। यहाँ लिखोगे जहाँ, इसके बारे में लिखोगे जी, जहाँ कैपिटल जी क्या है आपका, बोलोगे सर अनुक्रमानुपाती नियतांक है, अनुक्रमानुपाती नियतांक है। इसका मान, इसका कैपिटल जी का मान, ठीक है, कैपिटल जी का मान सभी कणों, सभी कणों तथा सभी स्थानों, कोई भी स्थान हो तथा और सभी, सभी दिशाओं में क्या होता है, दिशाओं में आपका क्या रहता है, समान रहता है। और ये जी क्या होता है आपका, सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, ठीक है ना, ये तो होता है कैपिटल जी सर्वाधिक। यहाँ लिखोगे कैपिटल जी बराबर होता है आपका सार्वत्रिक, लिख लेना आप भी वरना भूल जाओगे आप लोग, गुरुत्वाकर्षण नियतांक, ये हो गया। आगे अगर आपसे इसका क्या पूछ ले मान, का मान होता है कैपिटल जी का मान, इसका होता है बोलोगे sir six point six seven गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, ये होता है इसका क्या मात्रक, ये होता है। और इसका मान अगर पूछ ले तो ये होता है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर प्रति किलोग्राम स्क्वायर। अगर आप निकालोगे जी का मात्रक, ठीक है, कैपिटल जी के मात्रक का नियमन, निगमन क्या है बोलोगे सर निगमन, कैसे करोगे आप लोग निगमन, आप आप हम जानते हैं, क्या जानते हैं, अभी आपने निकाला, हम जानते हैं कि क्या होता है आपका एफ, एफ बराबर होता है capital G M one M two बटे आर स्क्वायर. यहाँ से आप कैपिटल जी का मान निकालोगे तो तिरछी गुणा करोगे, क्या हो जाएगा आपका capital G M one एम टू बराबर एफ गुणा आर स्क्वायर। यहाँ से कैपिटल जी क्या हो जाएगा बोलोगे सर एफ गुणा आर स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा एम वन और एम टू। मात्रक निकालते हम लोग, इसका क्या निकालना है मात्रक, क्या निकालना है आपको मात्रक। तो क्या हो जाएगा कैपिटल जी, आप जानते हो बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन, होता नहीं होता है, बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। यहाँ पे सॉरी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति के जी स्क्वायर। और दूरी का मात्रा क्या होता है आपका मीटर स्क्वायर, होता नहीं होता है। एम वन एम टू क्या हो जाएगा एक का किलोग्राम, एम वन का किलोग्राम, दूसरे का क्या हो जाएगा आपका किलोग्राम। तो आपका जी का मात्रा क्या हो जाएगा बताओ, बोलोगे सर न्यूटन मीटर है कि दो है मीटर आपके, आर कितनी है दो है, तो ये भी कितना हो जाएगा दो न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे किलोग्राम स्क्वायर हो जाएगा, नहीं हो जाएगा बोलोगे जी सर हो जाएगा। इसको हम सीधे ही लिख सकते हैं क्या, जी बराबर क्या हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति के जी स्क्वायर, या क्या लिख सकते हो न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति के जी स्क्वायर, जैसे भी चाहें आप वैसे लिख लेना। कैपिटल जी का ये होता है आपका मात्रक, क्या होता है मात्रक। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ पाए होंगे कि किस तरह से हम लोग निकालते हैं, ठीक है ना। सब चीज़ हमने बता दी। चलिए अब आगे हम आपको बताते हैं, अगर कोई पिंड, नोट करके लिख लेना, अगर कोई पिंड, कोई पिंड वृत्ताकार मार्ग पर गति करे, कोई पिंड हो और वृत्ताकार, ये वृत्ताकार मार्ग है, इस पे आपका जो है क्या कर रहा है बी वेग से चल रहा है, इस पे जो है आपका बी वेग से चल रहा है, बी वेग से क्या कर रहा है चल रहा है, कितने वेग से बी वेग से, ठीक है। तो आपको बताना है कि गति करे तब बल, तब क्या बताना आपको बल, तो यह बराबर हो जाएगा आपका एम बी स्क्वायर बटे आर. सेंटर पे यहाँ पे क्या होती है आपकी त्रिज्या होती है, होती नहीं होती बोलोगे जी सर, यही क्या होती है आपकी आर. क्या हो जाएगा आपका द्रव्यमान होगा गोले का, गोले का कुछ द्रव्यमान तो होगा ही होगा बोलोगे जी सर, तो बल हो जाएगा यह बराबर एम बी स्क्वायर बटे आर, ठीक है। क्लियर हुआ बोलोगे जी सर हो गया, समझ में आ गया। एम क्या है द्रव्यमान है, बी क्या है वेग है, बी क्या है आपका वेग है, एम क्या है बोलोगे सर हम बचपन से पढ़ रहे हैं इसको, द्रव्यमान है, आर क्या है बोलोगे दूरी।
ठीक है, क्लियर हो गया। आगे आगे चलें हम लोग, ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्या सर, आगे हम लोग देखेंगे, इम्पोर्टेंट नोट कर लेना इसको, इम्पोर्टेंट है, very very important, B B I P है आपके एग्जाम के बेस पर्पज से भी। तो क्या है आपका कैपिटल जी तथा स्मॉल जी में संबंध है कि नहीं? बोलोगे जी सर बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब आपने ये कॉन्सेप्ट रखा है। तो क्या होता है कैपिटल जी स्मॉल जी में संबंध? बोलोगे कैपिटल जी और स्मॉल जी में संबंध होता है, स्मॉल जी बराबर होती है कैपिटल जी और यम ई बटे आर स्क्वायर, ये होता है आपका संबंध। तो यहाँ ये बात जरूर लिखना, यहाँ स्मॉल जी क्या है? बोलोगे सर यहाँ स्मॉल जी है गुरुत्वीय त्वरण, क्या है? गुरुत्वीय त्वरण। अगर पूछ ले इसका मात्रक, मात्रक क्या होता है गुरुत्वीय त्वरण का? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ये होता है। और सर और बता दीजिए, इतनी सी बात थोड़ी सी नहीं चलता है काम इससे, पूरी बात बताइए हमें। कैपिटल जी क्या है आपका? सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, जैसा कि हम लोग पहले ही देख चुके थे गुरुत्वाकर्षण नियतांक। बोलोगे सर ये तो बात पता है हमें, कोई नई बात बताइए। नई बात आपके लिए ये जो यमी है ना, ये है आपका पृथ्वी का द्रव्यमान। क्या है? पृथ्वी का द्रव्यमान। बोलोगे बहुत बढ़िया सर, आपने पहली बार बताया। आर जानते हो क्या है? दूरी। आर क्या है आपकी? दूरी। मात्रा क्या होता है? मीटर। दूरी का मात्रा क्या होता है? मीटर। अगर आप वीडियो आप मेरी देखते हो ना आसानी से डेली, तो मेरा विश्वास मानिए आपको 90 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि यहाँ पे मैं बेहतरीन आपकी तैयारी कराने वाला हूँ, ठीक है ना। तो चलिए, क्योंकि कॉलेज में इतनी बेहतरीन नहीं हो पाता है, क्योंकि जो कॉलेज वाले बच्चे होते हैं ना, बड़ा शोर करते हैं पीछे बैठ कर, ठीक है ना। तो आप जानते हो शोर शराबे में कुछ सुनाई भी नहीं देता और समझ भी नहीं आता, मन भी नहीं लगता। जहाँ मन नहीं लगता वहाँ दिमाग भी नहीं लगता, जहाँ दिमाग नहीं लगता वहाँ याद भी नहीं होता, जहाँ याद भी नहीं होता वहाँ सीख भी नहीं पाते, ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे आगे। तो आप जानते हो जो आपका जो है ना गुरुत्वीय त्वरण, इसका और बता दें, जो आपका गुरुत्वीय त्वरण है ना, बोलोगे जी सर, ये जी होता है ना, इसका जो मान होता है वो ना कितना होता है, नाइन पॉइंट एट वन, ठीक है, यही होता है। और क्या होता है आपका मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ये इसकी यूनिट होती है, इतना मान होता है। हम लोग कभी कभी इसको क्या बोल देते हैं, दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर भी बोल देते हैं। इसको इम्पोर्टेंट डाल के नोट लिख लीजिएगा, ठीक है। कॉपी पेन लेकर बैठा करो हमारे क्लास में, ठीक है ना। शॉर्ट्स नोट्स बना लीजिए, इससे आपको कभी भी पेपर में दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है ना। आवाज़ तो आ रही होगी, सब बिंदास होके, कोई दिक्कत नहीं है आवाज़ में भी। आगे चलें, आगे चलें, बोलोगे जी सर आगे कोई नया टॉपिक बताइएगा। अब इस, इस जो numericals में, इस आंकिक प्रश्न में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाले, इसको डाल लेना इम्पोर्टेंट। सबसे ज़्यादा उपयोग होंगे आपके किसमें, आंकिक प्रश्न में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाले समीकरण। चलिए तो नंबर एक पर डालिएगा आप लोग, क्या, गुरुत्व के अधीन गति। गुरुत्व के, सर इसका मतलब नहीं समझ में आया, गुरुत्व के अधीन गति। देखो गुरुत्व मैंने आपको बता दिया क्या होता है आपका गुरुत्वीय त्वरण। तो गुरुत्वीय त्वरण के अधीन गति, मान लीजिए आपका गुरुत्वीय त्वरण कहाँ लग रहा है, नीचे की ओर लग रहा है, तो गुरुत्वीय त्वरण के अधीन गति हो रही है, यानी कि यहाँ लिखोगे ब्रैकेट में गुरुत्वीय त्वरण हमेशा नीचे की ओर धनात्मक होता है तथा ऊर्ध्वाधर ब्रैकेट में ऊपर की ओर, ऊपर की ओर ऋणात्मक होता है। मैं बताऊंगा आपको इसको डिटेल में। अगर आपका गुरुत्व के अधीन गति है, यानी कि जिस दिशा में आपका गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है उसी दिशा में आपकी गति है, तो आपका जो गुरुत्वीय त्वरण होगा वो होगा धनात्मक। अगर इसके विपरीत अगर गुरुत्वीय त्वरण ऊर्ध्वाधर की ओर आपने कोई बॉल है, मान लीजिए कोई भी चीज़ आपने फेंकी है, अगर उसके विपरीत है तो गुरुत्वीय त्वरण के जी का मान क्या लोगे आप लोग, जी का मान लोगे माइनस में। कहाँ, ऊपर की ओर आप फेंकोगे तब क्या लोगे, माइनस में मान लेने वाले हो जी का। तो गुरुत्वीय अधीन के गति हम लोग देखने वाले हैं, इसको आप लोग नोट कीजिएगा। गुरुत्व के अधीन गति, देखने वाले हैं सबसे पहले। ये हमने आपको बता दिया है समझाने के इरादे से। चलिए सबसे पहले है आपका या टी समय बाद, टी समय, देखो आपने गति की तीन समीकरणें पढ़ी हैं, बोलोगे जी सर पढ़ी हैं। पहले गति की समीकरण आपके बारे में बता दीजिए। गति की समीकरण सिंपल वाली है, ठीक है। तो b बराबर क्या होता है, u प्लस ए टी, यही जो होता है। इसमें क्या होता है, त्वरण, और इसमें क्या बन जाता है आपका गुरुत्वाकर्षण में यही बन जाता है कि आपका गुरुत्वीय त्वरण क्या बन जाता है आपका जी, क्योंकि गति होती है, ठीक है, ऊर्ध्वाधर के ओर और गुरुत्व के अधीन ऊपर और नीचे गति होती है। और त्वरण आपका कहाँ रहता है, ये समान समान वाला त्वरण कहाँ लगा था आपके, ठीक है ना, बल में लगा था, और गति मोशन वाले में, यानी कि स्ट्रेट लाइन मोशन हो उसमें जो है आपका लगा था, ठीक है ना। इसमें जो लगेगा आपका, इसमें जो है ऊर्ध्वाधर की ओर जी क्या लोगे, माइनस लोगे, और नीचे नीचे की ओर हमेशा प्लस में लोगे। यही होता है, यही चीज़ वेरी करती है, बाकी सब चीज़ समान रहती है। जो है आपका गुरुत्वीय त्वरण ही वेरी करता है आपके गुरुत्व के अधीन गति में। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे गुरुत्व के अधीन गति में, लिखोगे टी समय बाद, क्या लिखोगे, टी समय बाद, टी समय बाद, या ऐसे लिख लीजिए गुरुत्व के अधीन मैंने गति आपको समझा दी है, ठीक है, मैं डिटेल में नहीं लिखाऊंगा, मैंने सब कुछ बता दिया। टी समय बाद पिंड द्वारा प्राप्त वेग, टी समय बाद पिंड द्वारा प्राप्त वेग क्या हो जाएगा, बी बराबर हो जाएगा u प्लस जी टी। इसको नोट कर लेना। जी टी क्यों हुआ, प्लस में क्यों हुआ, क्योंकि जो पिंड जो है आपके गुरुत्व अधीन, गुरुत्व के अधीन ही चल रहा है, तो गुरुत्व के अधीन ही जो गुरुत्वीय त्वरण क्या होगा आपका जी, जी क्या होगा बोलोगे प्लस में होगा। इसी प्रकार दूसरा नंबर, दूसरी समीकरण क्या हो जाएगी, टी समय बाद पिंड द्वारा गिरी हुई ऊंचाई, क्या लिखोगे, टी समय बाद, टी समय में पिंड द्वारा, यहाँ लिखोगे टी समय में पिंड द्वारा गिरी, पिंड कोई ऊपर है ना, उसको नीचे, ऊपर से नीचे डाल रहे हो ना, गिरी हुई ऊंचाई, यहाँ पे यस जो ऊंचाई है उसमें, उसमें गति में यस था, इसमें क्या बन जाता है यस, ये एच बन जाता है, तो क्या हो जाएगा एच बराबर बन जाएगा आपका U T plus half G T square. कोई फर्क पड़ा, कुछ फर्क नहीं पड़ा, ठीक है ना। यहाँ पे यस की दूरी की जगह क्या आ गया, ऊंचाई आ गई, आगे नहीं आ गई, बोलोगे जी सर। तीसरा पॉइंट आप लोग नोट कीजिएगा। तीसरा पॉइंट क्या कहा गया, यदि पिंड, यदि पिंड जो है आपका कहाँ है, एच ऊंचाई गिरने के पश्चात।
बी वेग, गिरने के पश्चात बी वेग प्राप्त कर लेता है। तो क्या हो जाएगा तीसरी समीकरण, बोलोगे बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा U square plus U B square है ये बी क्या है, बी स्क्वायर बराबर U square plus two G H, ये हो जाएगा। चलिए ये आपकी गति किसमें हो गई, गुरुत्व के अधीन गति। किसमें हो गई, गुरुत्व के अधीन गति। अब नेक्स्ट डालोगे हेडिंग, इसमें दो प्रकार की गति होती है आपकी। आप डालोगे ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर गति, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर गति में क्या लिखने वाले हो आप लोग, ठीक है, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर गति, इसमें क्या लिखोगे आप लोग, ध्यान से लिखोगे, बोलोगे सर यदि पिंड को, यही चीज़ लिखनी थी हमें उसमें भी, यदि पिंड को यू, यदि पिंड को यू वेग से, पिंड को क्या लिखोगे, यू वेग से ऊर्ध्वाधर फेंक रहे हो, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका गया तथा पिंड पर गुरुत्वीय त्वरण नीचे की ओर क्रिया करता है, ठीक है ना। ये तो बताया था हमने, गुरुत्वीय त्वरण हमेशा कहाँ लगता है, नीचे की ओर लगता है, नीचे की ओर प्लस में लोगे, ऊपर की ओर माइनस में लेने वाले हो, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ लिखोगे टी समय, वही है, टी समय बाद पिंड का वेग क्या हो जाएगा, बी बराबर हो जाएगा you minus क्या हो जाएगा जी टी, तो जी क्या है आपका माइनस में है तो माइनस का हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा इसको। दूसरा क्या हो जाएगा आपका, पिंड द्वारा टी समय में तय ऊंचाई क्या हो जाएगा, पिंड द्वारा टी समय में तय ऊंचाई क्या हो जाएगी आपकी एच, एच बराबर हो जाएगी यू टी और माइनस लग जाएगा हाफ जी टी स्क्वायर। ये नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में, फिर मत कहना बताया नहीं सर आपने। थर्ड, ठीक है, थर्ड क्या हो जाएगा, पिंड द्वारा टी समय, ठीक है ना, ये हो गया। क्या लिखोगे, पिंड एच ऊंचाई गिरने के पश्चात बी वेग प्राप्त कर लेता है, क्या लिखोगे, पिंड एच ऊंचाई ऊपर उठने के पश्चात, उठने के पश्चात बी वेग प्राप्त कर लेता है, बी वेग प्राप्त कर लेता है। तो क्या हो जाएगा आपका बी स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर माइनस के टू जी एच। ये तीनों गति की समीकरण हमने लिखवा दी है आपके। एक तो गुरुत्व के अधीन गति लोगे तो जी प्लस में लोगे, गुरुत्व के अधीन गति प्लस में लोगे, गुरुत्व के ऊर्ध्वाधर में माइनस का लोगे जी। ये याद रखना, ये क्या हो जाएगा आपका नीचे की ओर, कहाँ हो जाएगा नीचे की ओर, ये कहाँ हो जाएगा आपका ऊपर की ओर। नोट कर लेना, ऊपर की ओर। चलिए, अगर आपने पिंड ऊपर की ओर फेंका है तो जी का मान नेगेटिव में लोगे, और नीचे की ओर फेंका है आपने पिंड तो आप जी का मान क्या लोगे, प्लस में लेने वाले हो। क्लियर हुआ इतनी बात? बोलोगे जी सर ये बात हमें क्लियर हो गई। आगे चलते हैं हम लोग, इसके बारे में बात करेंगे। आगे हम चलते हैं, आगे हम बात करेंगे भार के बारे में। इसके बारे में भार, भार क्या होता है इसके बारे में हम लोग बताने वाले हैं आपको। भार किसी पिंड पर, भार क्या होता है, किसी पिंड पर, मतलब कोई पिंड है, किसी पिंड पर लगने वाले, किसी पिंड पर लगने वाले गुरुत्व बल को ही भार कहते हैं। गुरुत्व बल को पिंड का भार कहते हैं। ठीक है ना। क्या होता है भार? किसी पिंड पर लगने वाले गुरुत्व बल को पिंड का भार कहते हैं। इसे कैपिटल डब्लू से प्रदर्शित करते हैं, इसे कैपिटल डब्लू से प्रदर्शित करते हैं। जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे ही आप लोग लिखोगे। तो पिंड का भार क्या हो जाएगा, पिंड का भार क्या हो जाएगा आपका डब्लू बराबर हो जाएगा आपका क्या, गुरुत्व बल है कि नहीं, क्या हो जाएगा गुरुत्व बल बराबर क्या हो जाएगा आपका द्रव्यमान गुणा गुरुत्वीय त्वरण। क्या हो जाएगा गुरुत्वीय त्वरण, द्रव्यमान इंटू गुरुत्वीय त्वरण। तो क्या हो जाएगा आपका, अर्थात जो डब्लू हो जाएगा ना वो क्या हो जाएगा, द्रव्यमान क्या हो जाएगा यम, गुरुत्वीय त्वरण क्या हो जाएगा जी। तो ये हो जाएगा आपका भार। क्या मात्रक होता है सर इसका, इसका मात्रक बताइए। इसका मात्रक होता है किलोग्राम। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है किलोग्राम। गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक क्या होता है, अभी हमने बताया था थोड़ी देर पहले, गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। अथवा अथवा क्या सर, अथवा न्यूटन होता है। ठीक है, भार का मान, भार का मात्रा क्या होता है, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर अथवा जो है न्यूटन भी होता है इसका क्या मात्रक। चलिए क्लियर हुआ। आगे अगर आपसे बात करें, इसको आप लोग नोट कीजिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये, बहुत बार सवाल बना है इससे। क्या मान लीजिए आप यहाँ पे हो, लिख लो पहले फिर मैं बताता हूँ। वस्तु का चंद्रमा पर भार, वस्तु का अगर चंद्रमा पर भार और पृथ्वी पर भार, पृथ्वी पर वस्तु के भार का कितना होता है, एक बटे छः गुना होता है, कितना होता है, एक बटे छः गुना होता है। सर समझ में नहीं आया, बताइए। ये कहने का कहने का मतलब है वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी पर वस्तु के भार का क्या होगा, एक बटे छः गुना होता है। सर फिर से बता दीजिए, समझ में नहीं आया। तो क्या हो जाएगा, यहाँ लिख लीजिए, तो हो जाएगा आपका डब्लू एम बराबर हो जाएगा एक बटे छः डब्लू बी। ये कहाँ पर है आपका, चंद्रमा पर भार, कहाँ पे है आपका चंद्रमा पर भार, यही तो लिखा है। और ये कहाँ पर है आपका, पृथ्वी पर भार, कहाँ पर है, पृथ्वी पर भार। अगर आपका चंद्रमा पर भार पृथ्वी के भार का कितना होता है, एक बटे छः गुना होता है। मान लीजिए, मानना अगर आपका पृथ्वी पर भार कितना है, पृथ्वी पर भार है मान लीजिए आपका कितना, बोलोगे सर साठ किलोग्राम है। अगर पृथ्वी पर भार आपका साठ किलोग्राम है तो चंद्रमा पर कितना हो जाएगा, चंद्रमा पे हो जाएगा आपका वन बाई सिक्स पृथ्वी का कितना, ये डब्ल्यू ई तो है, कितना है आपका, बोलोगे सर साठ, तो कितना हो जाएगा छः दाई साठ, तो डब्ल्यू एम कितना आ जाएगा आपका दस के जी। आ गया समझ में? आप तो बोलोगे बिल्कुल सर क्लियर हो गया। तो इनका कहने का मतलब ये है कि अगर आप चंद्रमा पर खड़े हो, ठीक है, अगर चंद्रमा पर आपका वजन दस किलो है तो पृथ्वी पर आपका वजन कितना होगा, साठ किलो होगा। अगर आपका पृथ्वी पर वजन जो है, जहाँ पे हम लोग बैठे हैं वहाँ पर अगर वजन आपका पचास किलो है, पचास नहीं साठ ही मानो, अगर साठ किलो है तो चंद्रमा पर वजन आपका क्या होगा, दस किलो होगा, दस। ये नोट पॉइंट करके लिख लेना, बहुत बार पूछा गया पेपर में।
आगे लिखिएगा, आगे जो है एक ही लाइन होगी और वो है आपका क्या, दाब। क्या होता है आपका दाब। तो दाब क्या होता है वो आप देखिएगा। दाब होता है आपका प्रति एकांक, प्रति एकांक मतलब कोई एक है, प्रति एकांक का आपका क्षेत्रफल, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले प्रणोद, ये क्या बोलते हैं प्रणोद मतलब लंबवत लगा हुआ बल। जो प्रणोद होता है ना वो क्या होता है आपका लंबवत लगा हुआ बल को क्या कहते हैं हम लोग, दाब कहते हैं, दाब कहते हैं। इसे पी से प्रदर्शित करते हैं। दाब को हम लोग किसे दिखाते हैं, पी से प्रदर्शित करते हैं। तो दाब बराबर क्या हो जाएगा, दाब बराबर हो जाएगा प्रति एकांक क्षेत्रफल बल बटे क्षेत्रफल, ये हो जाएगा। तो पी बराबर क्या हो जाएगा, एफ बटे ए। क्या हो जाएगा, पी, पी बराबर हो जाएगा एफ बटे। अगर आपसे पूछ ले मात्रक, तो मात्रक क्या हो जाएगा इसका ध्यान ना, मात्रक हो जाएगा न्यूटन हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। ए का क्षेत्रफल का क्या होता है मीटर स्क्वायर, या क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। या दाब का अन्य मात्रक, दाब का अन्य मात्रक, अन्य मात्रक सर क्या होता है बोलोगे सर, पास्कल होता है। क्या होता है आपका, पास्कल होता है। ये आंसर हो गया, क्लियर हो गया। बोलोगे जी सर मज़ा आ गया, इतना बेहतरीन सर समझा दिया, पूरा डिटेल में समझाया। वीडियो आज आपकी थोड़ी सी लंबी हो गई है। अगर पूछ ले आपसे घनत्व, घनत्व का फार्मूला पूछ ले, घनत्व बराबर क्या होता है, बोलोगे सर पदार्थ का द्रव्यमान। घनत्व बराबर क्या होता है, पदार्थ का द्रव्यमान बटे पदार्थ का आयतन, ये होता है। तो घनत्व को किसे प्रति करते हैं, रो से कर दो या डी से कर दो, क्या हो जाएगा यम बटे बी, क्या हो जाएगा यम बटे बी। आपसे मात्रक पूछ ले, मात्रक बताइए क्या हो जाएगा, किलोग्राम होगा नहीं होगा, किलोग्राम क्या हो जाएगा आपका metre cube, kilogram metre cube. इसका मात्रक है ये घनत्व का, घनत्व क्या हो जाएगा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। देखो एम का क्या हो गया आपका केजी, आयतन क्या क्या होता है आपका मीटर क्यूब, हमने आपको कई बार बताया है, इसलिए क्या होगा मात्रा किलोग्राम मीटर क्यूब। तो यहीं तक थे हमारे आज के महत्वपूर्ण सूत्र, हमने आपको बता दिए एक ही वीडियो में। तो अब पढ़ते हैं हम लोग सवाल के तरफ, ठीक है ना। तो चलिए सवाल नंबर हम करते हैं आपका पहला।
तो आप लोग देख पा रहे होंगे आपका पहला सवाल, यही तो है पहला सवाल। बोला गया है कि प्रश्नानुसार आप जी का मान लोगे सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति के जी स्क्वायर तथा जी का मान ये प्रयोग करोगे कितना, दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो सबसे पहला सवाल देखिएगा ध्यान से। तो साथियों कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, हम आपको कल बताएंगे, सारे सवाल कल बताएंगे। तब तक आप रिवीजन कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को आप लोग शेयर नहीं करते हो, शेयर कर दीजिएगा, ये मेहनत आपके लिए कर रहे हैं हम। वीडियो को शेयर करो और लाइक भी किया दिया करो, लाइक भी कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। सब्सक्राइब नहीं करते हो आप लोग, ठीक है, इससे हमें क्या मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, ठीक है ना। तो तब तक के लिए मिलते हैं कल, thank you और ख्याल रखिएगा।